तो हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Priyanka ki rasoi में। तो आज हम बनाने वाले हैं बिस्कुट से एक नई तरह की रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ जो है हमने पाँच रुपये वाले पारले जी बिस्कुट ले लिया है। आप चाहें तो बड़ा पैकेट भी ले सकते हैं। तो यहाँ हम सभी बिस्कुट को जो है रैपर से अब हम निकाल देते हैं। तो देखिए यहाँ जो है हमने सभी बिस्कुट को रैपर से निकाल दिया है। और इधर हमने गैस पे एक गिलास दूध गर्म होने के लिए रख दिया था। तो हम इन दूध में जो है हम इस बिस्कुट को हम डाल देंगे और इसे अच्छे से हम दूध के साथ अच्छे से डुबो देंगे। तो जैसे जैसे बिस्किट जो है दूध गर्म होगा वैसे वैसे हमारा बिस्कुट जो है वो सॉफ्ट हो जाएगा और एक लिक्विड फॉर्म में आएगा। तो इस स्टेज पे जो है हम दो चम्मच यहाँ चीनी डालेंगे क्योंकि हमारा बिस्कुट जो है वो मीठा होता है। तो हम यहाँ पे केवल दो चम्मच ही चीनी डालेंगे और इसे अब हम मिक्स करते हुए एक लिक्विड फॉर्म में ले आते हैं। तो ये रेसिपी जो है ना जब बन करके तैयार होता है ना तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और कोई जान भी नहीं पाता है कि जो हमने इसे बिस्किट से तैयार किया है। तो देखिए ये धीरे धीरे जो है हमारा बिस्किट सॉफ्ट हो गया। तो इस तरीके से हम दबाते हुए इसे हम लिक्विड फॉर्म में लेकर के आएंगे। तो देखिए यहाँ हमारा बिस्कुट जो है अच्छे से लिक्विड फॉर्म में आ गया है। तो इसे अब हम अच्छे से इसे चलाते हुए इसे हम डो के फॉर्म में लेकर के आएंगे। तो देखिए इसे हमने दो मिनट तक चलाया है और ये लगभग आधा हो गया है। तो अब जो है यहाँ पर हम दो चम्मच यहाँ हम इसमें घी डालेंगे। तो देखिए हमने दो चम्मच घी डाल दिया है और इसे अच्छे से हम चलाएंगे जिससे कि हमारा जो बैटर है वो नीचे तले में भी नहीं लगेगा और हमारा बैटर अच्छे से डो के फॉर्म में आ जाएगा। तो इसे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। तो देखिए हमने इसे लगातार चलाते हुए पका लिया है और अब ये जो है पहले से गाढ़ा हो गया है। तो देखिए यहाँ हमारा लिक्विड बैटर जो था वो डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब इसे हम दो मिनट के लिए और चलाएंगे।
तो देखिए हमने दो मिनट के लिए इसे और चला लिया है और हमारा जो बैटर है वो अच्छे से डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब इसे हम यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे हम ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और डो के फॉर्म में आ जाएगा। तो देखिए हमने इसे चलाते हुए और इसे हमने अब इसे हमें साइड कर देना है। और यहाँ जो हमने मैंगो का पल्प निकाल के ले लिया है तो इसे अब हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। साथ में यहाँ पर भी हम दो चम्मच चीनी डालेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे दो चम्मच चीनी डाल दिया है और अब यहाँ जो है हम मिल्क पाउडर डालेंगे दो टेबल स्पून। तो देखिए यहाँ हमने दो टेबल स्पून मिल्क पाउडर डाल दिया है और इसे अब हम ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए हमने आम को जो है यहाँ हमने ग्राइंड कर लिया है। तो इधर जो है हमने पैन में घी गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अब जो हमने मैंगो का पल्प तैयार किया था वो इसमें अब हम डालेंगे और इसे अब हम चलाते हुए अच्छे से इसे भी हम डो के तरह लेकर के आएंगे। तो इसे हमें दो मिनट तक इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है। तो देखिए यहाँ पे हमने इसे चलाते हुए पकाएंगे। तो जब तक हमारा ये डो तैयार होता है तब तक हम ये बिस्किट वाला डो देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो है हमने पन्नी जो होती है ना वो ले लिया है और उसे जो हमने घी से जो है चिकना करके उसके बाद हम इस डो को इस पे रखेंगे। और जैसे हम समोसा के लिए पट्टी तैयार करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हम इस डो का पट्टी तैयार करेंगे। तो हल्के हाथों से यहाँ पे हमें इस पे बेलन चलाना है। तो देखिए यहाँ हमारा पट्टी जो है वो बन करके तैयार हो गया है और यहाँ हमारा मैंगो वाला बैटर जो है वो भी लगभग तैयार हो गया है। तो देखिए ये अच्छे से जो है तैयार हो गया है। तो अब इसे हम चलाते हुए और दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो देखिए यहाँ जो है दो मिनट हो गया है पकाते हुए। तो अब यहाँ पर हम इसमें हम घी डालेंगे।
और इसके बाद इसे हम दो मिनट के लिए और पकाएँगे। तो घी डालने से जो ये है ना कि जो पैन में जो थोड़ा बहुत लगा हुआ है वो अच्छे से निकल जाएगा और हमारा बैटर अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो देखिए यहाँ जो है हमारा बैटर बन करके तैयार हो गया है और पैन भी जो है अच्छे से छोड़ दिया है। तो अब इसे हम ठंडा होने देते हैं। तो ऐसे हम चलाते हुए इसे हम ठंडा कर लेंगे। तो ये रेसिपी जो है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिए हमारा ये मैंगो वाला डो जो है वो भी ठंडा हो गया है और यहाँ जो हमने बिस्किट वाला तैयार किया हुआ था पट्टी, उस पर हम जो है मैंगो वाला डो अब इस पर हम फैलाएँगे। तो देखिए इस तरीके से जो है मैंगो वाला डो को अच्छे से इस पे हम फैलाएँगे। तो देखिए हम मैंगो वाले डो को जो हमने इस पे अच्छे से फैला दिया है। तो देखिए अब ये अच्छे से फैला दिए हैं। तो अब एक साइड से हम पन्नी उठाएँगे और इसे उठाते हुए इसका हम रोल तैयार करेंगे। तो ये नीचे जो बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है और ना ही ये टूट रहा है। तो इससे पता चलता है कि जो हमारा डो जो है वो परफेक्ट बन करके तैयार हुआ है। तो इस तरीके से अब हम इसे फोल्ड करके रोल तैयार कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ जो हमने रोल तैयार कर लिया है तो इसे 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीजर में रख देंगे ठंडा होने के लिए, जिससे कि ये सेट हो जाएगा। तो देखिए 15 से 20 मिनट के बाद जो है ये हमारा डो जो है, बिस्किट का रोल जो है वो तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे हम कट कर लेते हैं। तो देखिए ये कितनी आसानी से कट रहा है। तो चलिए इसे हम सभी को काट करके दिखाते हैं। तो ये रेसिपी जो है ना, जब बन करके तैयार होती है ना और बच्चों को जब आप दीजिएगा खाने के लिए तो उसे भी पता नहीं चलेगा कि जो हमने इसे बिस्किट से बनाया है और बहुत ही खुशी खुशी खाएँगे। तो देखिए कितना आसानी से हमने पाँच रुपए के बिस्किट से बना करके तैयार कर लिया है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें कैसी बनी है।